आज का जो वचन है वो प्रार्थना के ऊपर है। कई बार ऐसा होता है कि हम प्रार्थना करते हैं और हमारे मन में संदेह होता है कि हमारी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती। क्यों हमारी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती? हम इतने समय से परमेश्वर के पास जाते हैं, हमारी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती, हम जो मांगते हैं वो हमको नहीं मिलता है। Praise the Lord. कईयों का अंदर संदेह आता है। हालेलुया। आज जो ये विषय है, मैं इसके द्वारा आपकी सारी अंदेशों को दूर कर दूंगा। आपके सारे अंदर जो अंदर संदेह हैं वो सब दूर हो जाएंगे कि प्रार्थना करने के बावजूद भी आपको फल क्यों नहीं मिलता है। आमीन। बहुत जरूरी है। और Bible कहती है कि प्रार्थना एक ऐसा शस्त्र है, प्रार्थना एक ऐसा हथियार है, प्रार्थना एक ऐसा जरिया है जिसके द्वारा हमें परमेश्वर से मिलते हैं और परमेश्वर हमारी प्रार्थना सुनता है। लेकिन फिर भी हमारे मन में शिकायत होती है, संदेह आता है कि भाई मेरी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती, मेरी प्रार्थना सुनती नहीं है। परमेश्वर से हमने प्रार्थना की, पास्टर से हम प्रार्थना कराते हैं, हम उपवास रखते हैं कि हमारी प्रार्थना पूरी हो। इक्कीस दिन का उपवास रखते हैं, चालीस दिन का उपवास रखते हैं कि हमारी प्रार्थना पूरी हो, हमारे घर में शांति आए, हमारे घर में बरकत हो, लेकिन नहीं होती है। हालेलुया। और आप लोग बेचैन हो जाते हैं, आप लोग व्याकुल हो जाते हैं कि मेरी प्रार्थनाएं क्यों नहीं पूरी होती है। जानना चाहते हैं कि नहीं जानना चाहते हैं? कितने लोग जानना चाहते हैं प्रेज़ the Lord कि प्रार्थनाएं क्यों नहीं पूरी होती हैं? हालेलुया। मैं आपको बताऊंगा, अगर देखिए समय हुआ, ये सब्जेक्ट बहुत ही डिटेल में मैंने इसको तैयार किया है, अगर तो समय हुआ तो मैं आज ही पूरा कर दूंगा, अगर नहीं हुआ तो इसी सब्जेक्ट को मैं नेक्स्ट वीक भी बताऊंगा। हालेलुया। इसके दस पॉइंट हैं जो मैं आपको बता दूं। दस पॉइंट्स में मैं आपको बताऊंगा कि प्रार्थनाएं क्यों पूरी नहीं होती हैं। हालेलुया। पहले मैं आपको पॉइंट्स बताता हूं, उसके बाद आपको मैं एक एक पॉइंट्स को डिटेल में बताऊंगा। हालेलुया। ताकि आप उस पॉइंट को समझ सकें और ताकि आप ये जान सकें और ये समझ सकें कि ये पॉइंट, ये जो संदेह है, ये जो चीज है मेरे साथ होती है, इसलिए प्रार्थना पूरी नहीं हो रही है, तो आप उसको दूर कर सकते हैं। हालेलुया। जो समस्याएं हैं, जो मैं आपको बता रहा हूं पॉइंट्स, अगर वो आपके जीवन में साथ हैं तो आप उसको दूर कर सकते हैं ताकि आपका प्रार्थना डायरेक्ट परमेश्वर से करके सामने होंगी और वो पूरी होंगी। Praise the Lord. Hallelujah. आज का जो सब्जेक्ट है, ये जो विषय है, बहुत बहुत अच्छा है। मैं आपसे कह रहा हूं कि प्लीज अपना ध्यान लगाइएगा इसमें, आपका जीवन बदल जाएगा, मैं आपको गारंटी देता हूं। अगर आपने इन चीजों को समझ लिया, आपकी हर प्रार्थना सुनी जाएगी, हर प्रार्थना आपकी सुनी जाएगी।
कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है जो आपकी प्रार्थना नहीं सुनी जा रही है, और वो प्रॉब्लम क्या है उसको हम आज दूर करेंगे। कितने लोग चाहते हैं वो प्रार्थना, वो समस्याएं दूर हो जाएं? हालेलुया। ताकि हम पूरी तरीके से परमेश्वर के आमने सामने हो, ताकि कोई भी रुकावट नहीं हो। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. पहला है, पहला पॉइंट है, हम जो हम जो चाहते हैं उसे मांगने की बजाय संघर्ष करते हैं। हम जो मांगते हैं, हम जो चाहते हैं उसे मांगने की बजाय, प्रार्थना करने के बजाय हम संघर्ष करते हैं। मैं बताऊंगा। दूसरा, हम स्वार्थ की भावनाओं से मांगते हैं। तीसरा, हम पाप में लिप्त रहते हुए मांगते हैं, इसलिए हमारी प्रार्थना पूरी नहीं होती। हालेलुया। चौथा, हम निर्धन की चीख में बहरे हो जाते हैं। हम निर्धन की चीख के लिए, आपके घर में काम करने वाले जो निर्धन हैं, जो गरीब हैं, जो आपसे जुड़े हुए हैं, उनकी पुकार को नहीं सुनते, इसलिए आपकी प्रार्थनाएं परमेश्वर तक नहीं पहुंचती हैं। हालेलुया। पांचवा, परमेश्वर के पवित्र जनों का विरोध करते हैं। हमारे अंदर ऐसा स्वभाव है कि परमेश्वर के जनों का विरोध करते हैं तो प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती। छठा, हम परमेश्वर के नियमों को जानते हुए भी उसकी अवज्ञा करते हैं, उस पर नहीं चलते हैं, तब हमारी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती। हालेलुया। सातवां, हम क्षमा ना करने वाली आत्मा रखते हैं। हमारे अंदर क्षमा ना करने वाली आत्मा है, इसलिए हमारी प्रार्थना पूरी नहीं होती। आठवां, हम में विश्वास की कमी है, इसलिए हमारी प्रार्थना पूरी नहीं होती। नवां, हम अपने हृदय में मूर्तियों को रखते हैं, इसलिए हमारी प्रार्थना पूरी नहीं होती। और दसवां, हमारे घरों में अशांति है, इसलिए हमारी प्रार्थना पूरी नहीं होती। ये दस पॉइंट हैं जिसकी वजह से आपके घर में आपकी जो प्रार्थना है, आप जो परमेश्वर से मांगते हैं, वो प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती। ये दस पॉइंट है। और मैं आपको सच कह रहा हूं, आप चाहे हो सकता है मेरे सामने ना करें, लेकिन अपने अंदर ही आप ये महसूस करेंगे कि हाँ, ये कहीं कुछ मेरे संग हो रहा है या मैं कर रहा हूं, इसकी वजह से मेरी प्रार्थनाओं में नहीं कमी आ रही है और मैं प्रार्थना नहीं कर पा रहा हूं और प्रार्थना मेरी पूरी नहीं हो रही है। हालेलुया। तो पहला पॉइंट हमने देखा है कि जो हम चाहते हैं उसे मांगने की बजाय संघर्ष करते हैं। याकूब चार का दो में अगर हम पढ़ेंगे, याकूब चार का दो क्या कहता है, जल्दी से पढ़िए मेरे बच्चे। याकूब चार का दो। अरे
तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, इसीलिए तुम हत्या करते हो।
हाँ हाँ
तुम डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर पाते, तो तुम झगड़ते और लड़ते हो।
हाँ,
तुम्हें इसीलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं।
कि तुम मांगते नहीं हो। Praise the Lord. तुम मांगते नहीं हो, तुम जो चाहते हो मांगते नहीं हो, लेकिन संघर्ष करते हो। Praise the Lord. अभी मान लीजिए आपको चाहिए, आपको एक धंधा शुरू करना है, आप उसके लिए प्रार्थना नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप ये समझते हैं कि उसकी एजेंसी के लिए मुझे किसी एम पी का अगर लेटर मिल जाए, कुछ एम पी का अगर मुझे एक मिल जाए, सपोर्ट मिल जाए, तो मुझे ये एजेंसी मिल जाएगी, मेरा धंधा बढ़ जाएगा। तो आप क्या कहते हैं, आप क्या करेंगे? अब आप उस एम पी से संबंध बनाने में लग जाएंगे। उस एम पी के जरिए पहुंचने के लिए आप जो भी ताकत है उसको यूज करने के लिए आप लग जाएंगे, लेकिन आप प्रार्थना नहीं करेंगे, आप मांग नहीं रहे। देने वाला कौन है? परमेश्वर। हालेलुया। परमेश्वर कहता है कि अगर तेरे जीवन में वो जरूरी है, वो तुझे मिलेगी। Praise the Lord. हम क्यों संघर्ष करते हैं? क्योंकि तो हम औरों को देखकर अपने जीवन को जीते हैं। तुम लालसा तो करते हो लेकिन तुम्हें मिलता नहीं, क्योंकि तुम हत्या करते हो। इधर बैठो, सामने बैठो। अपने चरित्र की हत्या करते हो, आप अपने स्वभाव की हत्या करते हैं मांगने के लिए। ये मुझे चाहिए, मेरे पास पचास आदमी है, मेरे पास ताकत है, मैं इसे छीन से ले सकता हूं। आप संघर्ष कर रहे हैं, मांग नहीं रहे, प्रार्थना नहीं कर रहे, इसलिए वो आपको नहीं मिल रहा है। Are you getting me? Hello hello. आप कभी अपनी ताकत का उपयोग करना चाहते हैं, कभी अपने पैसों का उपयोग करना चाहते हैं, लेकिन आप उसके शक्ति का उपयोग नहीं कर रहे हैं। आप लालसा कर रहे हैं, आप अपने स्वभाव की हत्या कर रहे हैं, आप संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन मांग नहीं रहे हैं, इसलिए आपकी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती हैं। हालेलुया। दूसरा, हम स्वार्थ की भावनाओं से मांगते हैं। हम जो मांगते हैं उसमें स्वार्थ ज्यादा लिप्त है। चार का तीन पढ़िए, याकूब चार का तीन।
तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसीलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो।
हाँ, बुरी इच्छा से मांगते हो, आपकी इच्छाएं बुरी हैं। आपके पास फोन जो है वो अच्छा चल रहा है, आपका फोन जो है वो अच्छा है, लेकिन आई फिफ्टीन आ गया तो आपको आई फिफ्टीन चाहिए, क्योंकि मेरे दोस्त के पास है, मेरी सहेली के पास है, मुझे अपनी गर्लफ्रेंड को दिखाना है। एक फोन मेरे पास रहेगा तो मेरा स्टेटस बढ़ेगा। आजकल बहुत गलत फहमी है लोगों को कि मेरे पास आईफोन होगा तो मेरी इज्जत बढ़ेगी। हालेलुया। नहीं, आपका स्वार्थ, आप स्वार्थ की भावना से मांग रहे हैं, आपको जरूरत नहीं है। पास्टर से भी प्रार्थना कराते हैं, उपवास भी रखते हैं कि मुझे आईफोन मिल जाए, मुझे गाड़ी मिल जाए।
Hallelujah, praise the Lord. अगर आपकी प्रार्थनाओं में स्वार्थ है, अगर आपकी प्रार्थनाएं आपके शरीर को सेटिस्फाई कर रही हैं, तो आपकी प्रार्थनाएं नहीं पूरी होंगी। Hallelujah, praise the Lord. हमारी प्रार्थनाओं में स्वार्थ नहीं होना चाहिए। Bible कहती है कि परमेश्वर जानता है कि आपको क्या चाहिए। जैसे कि आप, एक मां जानती है कि मेरे बच्चे को कितनी भूख है। हालेलुया। पता है एक मां को, एक पिता को पता है कि मेरे बच्चे को क्या चाहिए। वो हर जरूरत की चीज देता है। जो पिता है वो अपने बच्चे की जरूरत के लिए पूरी मेहनत करता है, जो जो उसे चाहिए। लेकिन जब फिजूल की चीजें बच्चा मांगता है तो पिता ना करता है कि नो, इस चीज की जरूरत तुम्हें नहीं है, क्योंकि पिता जानता है कि किस चीजों से उसकी जरूरतें पूरी होंगी। लेकिन जो स्वार्थ है वो आपकी प्रार्थनाओं को दूषित कर देता है। हालेलुया। स्वार्थ की जो भावनाएं हैं वो आपको परमेश्वर से दूर कर देती हैं। हमारे मांगने में स्वार्थ नहीं होना चाहिए। Praise the Lord. अभी आप मांगे कि साहब मेरा लॉटरी का टिकट लग जाए, एक करोड़ का लॉटरी का टिकट लग जाए मेरा, कैसे लग सकता है? क्या आप उम्मीद करते हैं कि परमेश्वर आपको लॉटरी का नंबर बताएगा? Praise the Lord. अगर आपको लॉटरी का नंबर परमेश्वर बताएगा तो आपको आपका स्वभाव बदल जाएगा। फिर आप परमेश्वर पर भरोसा नहीं करेंगे, फिर आप लॉटरी पर भरोसा करेंगे। आमीन। हमारी प्रार्थनाओं में अगर स्वार्थ है, इसलिए जब भी आप मांगते हैं तो आप देखिए कि मेरी प्रार्थनाओं में स्वार्थ तो नहीं है, क्योंकि स्वार्थ परमेश्वर को नहीं पा सकता। आपको खाली करना पड़ेगा अपने आप को अगर आपको प्रभु को पाना है। हालेलुया। जब मन्ना परमेश्वर ने दिया था, निर्गमन सोलह का चार में अगर आप देखेंगे, जब मन्ना परमेश्वर ने भेजा था तो परमेश्वर ने कहा था तुम आज की रोटी लो। हालेलुया। जितना तुम्हें आज भूख है उतनी तुम्हें आज मन्ना मिलेगा, कल के लिए मत लेना। अगर कल के लिए लोगे तो वो मन्ना सड़ जाएगा। कुछ लोगों ने माना और कुछ लोगों ने नहीं माना, और इन्होंने डबल मन्ना लिया, आज का कल का भी लिया और वो मन्ना सड़ गया। लेकिन जब शनिवार को परमेश्वर ने कहा शनिवार को तुम संडे का भी मन्ना ले सकते हो क्योंकि वो विश्राम का दिन है, और जब उन्होंने ऐसा किया तो मन्ना नहीं सड़ा। आमीन।
परमेश्वर क्या देखना चाहता है? परमेश्वर क्या एक हफ्ते का मन्ना उनको नहीं दे सकता था? परमेश्वर क्या एक हफ्ते का मन्ना या एक महीने का मन्ना नहीं दे सकता था? परमेश्वर क्या चाहता है? परमेश्वर चाहता है कि आप उस पर भरोसा करें। इसलिए जब यीशु मसीह ने चेलों को प्रार्थना सिखाई तो उसने क्या लिखा? मुझे रोज की रोटी दीजिए, मुझे रोज की रोटी दीजिए। आपको पता है परमेश्वर रोज आपसे बात करना चाहता है। रोज की रोटी के लिए परमेश्वर चाहता है कि आप आज की रोटी खाने के बाद उसकी ओर देखें, उससे मांगें कल की आशीष के लिए। इसलिए वो बोला है आज की रोटी मुझे दे। Praise the Lord. चेलों को यीशु मसीह ने क्या प्रार्थना सिखाई कि मुझे मेरी आज की रोटी दीजिए, ताकि परमेश्वर आपसे रोज बात करना चाहता है। एक बहुत अच्छी खबर है आपके लिए कि परमेश्वर आपसे रोज बात करना चाहता है। आमीन। आप अपनी भूख के लिए बहुत बहुत टेंशन में रहते हैं कि क्या खाऊंगा, क्या पीऊंगा, कहां रहूंगा, कौन से कपड़े पहनूंगा। परमेश्वर चाहता है इन सारी तनाव को, सारी व्याकुलता को भूल जाइए, मुझ पर नजर लगाइए, मैं दूंगा तुम्हें। तू क्या खाएगा, तू क्या पहनेगा, तू कहां क्या पिएगा, इसकी चिंता मत कर। <clears throat> मेरे राज्य की खोज कर, ये सारी चीजें तुझे मिल जाएंगी। क्योंकि परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है। दो हज़ार साल पहले जो वचन हुए उसमें नहीं, आज बात करना चाहता है परमेश्वर आपसे आज। यीशु मसीह ने जब परीक्षा दी शैतान को, जब शैतान यीशु मसीह की परीक्षा करने के लिए आया तो यीशु मसीह ने एक उपदेश दिया, एक शिक्षा दी। पहली शिक्षा यीशु मसीह के मुख से निकली वो क्या है? मत्ती चार का चार, मैथ्यू फोर फोर। पहली शिक्षा जो यीशु मसीह ने शैतान के द्वारा हम तक पहुंचाई। पढ़िए बेटा।
यीशु ने उत्तर दिया, लिखा है, मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं, परंतु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा।
निकलता है। मनुष्य केवल रोटी से ही नहीं बल्कि परमेश्वर के मुख से निकले हुए वचन से जीवित रहेगा। और जो वचन रोज निकलता है, क्या लिखा हुआ है दोबारा पढ़ो।
यीशु ने उत्तर दिया, लिखा है, मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं, परंतु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा।
हाँ हाँ, जो परमेश्वर के मुख से निकलता है, आज भी निकलता है।
ये दो हज़ार साल पहले आप समझ रहे हैं कि किन वचनों से मैं जीवित रहूंगा जो इस Bible में लिखी हुई है। आज मैं आपको खुलासा कर दूं, आप सोच रहे हैं जो Bible में लिखे हुए वचन हैं उन्हीं से मैं जीवित रहूंगा, जो दो हज़ार साल पहले यीशु मसीह के द्वारा या परमेश्वर ने पवित्र आत्मा के द्वारा इस Bible में लिख दिए हैं, उन्हीं वचनों से मैं जीवित रहूंगा। नहीं, उसने यही नहीं कहा कि परमेश्वर के मुख जो मुख से वचन निकल चुके हैं, नहीं, निकलता है, यानी कि आज भी निकलता है, आज भी निकलता है। वो आपसे बात करना चाहता है। कभी कभी आपकी प्रार्थना क्यों पूरी नहीं होती? वो आपको क्यों रोक लेता है? क्योंकि आपसे बात करना चाहता है, वो आप तक अपनी बात पहुंचाना चाहता है। इसलिए लाल समुद्र से निकलने के बाद तीन दिन तक इजरायलीज जंगल में घूम रहे थे, उनको पानी नहीं मिला। परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है, आपकी मांगी हुई चीज को आपको नहीं देगा वो, ताकि आप उस तक अपना ध्यान लगाएं। कभी कभी आपका काम कम काम कम हो जाएगा। परमेश्वर चाहता है घुटना टेक, मैं तुझसे कुछ बात करना चाहता हूं, मैं तुझसे कुछ बात करना चाहता हूं। क्योंकि जब आपके पास काम होगा तो आप परमेश्वर से एक सिर्फ दो प्रार्थना की, Bible पढ़ी, बस ड्यूटी निभाएंगे आप। परमेश्वर आपको और मजबूत बनाना चाहता है, इसलिए वो कहता है कि मनुष्य रोटी से ही नहीं। इसका मतलब यह नहीं कि उसने रोटी खाने के लिए मना किया है, रोटी से ही नहीं, परमेश्वर के मुख से निकले वचन से ही जीवित रहेगा। रोटी से भी और वचन से भी, दोनों से जीवित रहेगा। लेकिन कौन से? ताजी रोटी, ताजा वचन। वो आज भी आपसे बात करना चाहता है, इसलिए वो कहता है मैं तुझे आज की रोटी दूंगा ताकि तू कल की रोटी के लिए मेरे पास आ, मुझसे बात कर, मेरे सामने आकर बोल कि मुझे तेरी जरूरत है। आमीन। आज की रोटी खाने के बाद उसके सामने घुटने टेकिए, उससे कहिए कि प्रभु यस, मेरे जीवन का तू ही है सहारा, मुझे तू चाहिए। मैं कुछ भी नहीं हूं, मेरे पास कुछ शक्ति नहीं है, मेरे पास कोई बुद्धि नहीं है, मैं कुछ भी नहीं हूं, मैं शून्य हूं, मुझे तू भर, आज भी भर। जैसे तूने आज भरा था वैसे मुझे कल भर। यस, मुझे रोज भर। इसके लिए आपको रोज जाना पड़ेगा प्रभु के पास। इसलिए वो एकदम नहीं देता, इसलिए उसने इजरायलियों को एक साथ मन्ना नहीं दिया, आज का मन्ना दिया। इसलिए उसने चेलों को सिखाया है आज की रोटी, आज की रोटी मांग। बोली धन्यवाद, धन्यवाद कि तू मुझे आज की रोटी देता है, मुझे कल की रोटी नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे आज तेरे पास आना है। आमीन। मुझे इतना नहीं चाहिए कि मैं तुझे भूल जाऊं, नहीं, मुझे कम दे, मुझे भूखा रख ताकि मैं तुझे याद कर सकूं। अगर मेरे पास भंडार है और तू नहीं है तो कुछ भी नहीं है। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है कि अपने स्वार्थ की भावनाओं में आप जब लिप्त होते हैं, आप जब घिरे होते हैं, तो आपकी प्रार्थनाएं नहीं सुनी जाती हैं। अगर आपके अंदर स्वार्थ है तो उसको निकालिए और फिर प्रार्थना करिए, परमेश्वर आपकी प्रार्थना सुनेगा। तीसरा, हम पाप में लिप्त रहते हुए मांगते हैं। यशायाह उनसठ का एक दो। हम पाप में लिप्त रहते हुए मांगते हैं। हम पाप भी कर रहे हैं और प्रार्थना भी कर रहे हैं। हम पाप भी कर रहे हैं। वो परमेश्वर जो आपको पवित्र करता है, वो परमेश्वर जिसने अपने इकलौते पुत्र का आपके लिए बलिदान दिया, वो परमेश्वर जिसने आपको बचाने के लिए अपने इकलौते पुत्र को क्रूस पर मार दिया। हालेलुया। हम भूल जाते हैं और पाप करते हैं और पाप में लिप्त रहते हैं। हम पाप में इस कदर लिप्त हो जाते हैं कि हम समझते हैं कि हम सही जिंदगी जी रहे हैं। हम समझते हैं कि हम सही जिंदगी जी रहे हैं। Hallelujah, praise the Lord. हम जो काम कर रहे हैं सही है, ठीक है। नहीं, हमें पाप को समझना पड़ेगा, क्योंकि पाप परमेश्वर को बर्दाश्त नहीं है। मैं आपको बताऊं, अगर आप उसकी आज्ञा पे चल रहे हैं, ध्यान से सुनिए, अगर आप दशांश भी दे रहे हैं, वचन भी पढ़ रहे हैं, रोज सुबह प्रार्थना भी कर रहे हैं, कलीसिया भी आ रहे हैं, लेकिन इन सब करने में आपका प्रेम नहीं है परमेश्वर के साथ, तो इन सब चीजों का कोई फायदा नहीं है। हमें प्रेम से करना है। हमें Bible पढ़ने के लिए प्रेम होना चाहिए। अगर आप मैकेनिकल कर रहे हैं, ड्यूटी से कर रहे हैं, तो आप आठ बजे भी उठेंगे, साढ़े आठ बजे उठेंगे, नौ बजे उठेंगे, उठी बस कर लिया, आपने समझा हो गया मेरा आज हो गया। लेकिन अगर आपके अंदर प्रेम होगा तो आप एक समय जो बांधोगे पांच बजे का, छह बजे का, उसमें आप नहीं करोगे तो आपको बोझ होगा कि मैंने गलत किया है। पाप में लिप्त होते हुए जब आप मांगते हैं तो परमेश्वर आपकी नहीं सुनता है। आपकी प्रार्थनाएं परमेश्वर तक पहुंचेंगे नहीं, क्योंकि आप पाप में लिप्त हुए हैं। आप धोखा दे रहे हैं, काम कर रहे हैं। आप झूठ बोल रहे हैं, काम कर रहे हैं। पाप में लिप्त होते हुए क्या कहता है यशायाह उनचास उनसठ का एक दो।
सुनो, यहोवा का हाथ ऐसा छोटा नहीं ऐसा छोटा नहीं हो गया कि उद्धार न कर सके, न वो ऐसा बहरा हो गया है कि सुन न सके।
हम्म हम्म हम्म
परंतु तुम्हारे अधर्म के कामों ने तुमको तुम्हारे परमेश्वर से अलग कर दिया है, और तुम्हारे पापों ने पापों के कारण उसका मुंह तुमसे ऐसा छिप छिपा है कि वो नहीं सुनता।
एक मिनट, हाँ, पहला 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 दिखाइए।
सुनो,
सुनो, हेलो, वार्निंग है आपके लिए, सुनो। जिसके सुनने के कान हो वो सुन ले। सुनो, यशायाह नबी क्या कहता है? सुनो, यहोवा का हाथ ऐसा छोटा नहीं हो गया कि उद्धार ना कर सके, ना ही वो ऐसा बहरा हो गया है कि सुन ना सके। कभी कभी हमें लगता है कि परमेश्वर बहरा तो नहीं है, मैं दो साल से चिल्ला रहा हूं, मुझे ये चाहिए ये चाहिए, मुझे नहीं मिल रहा है। यशायाह क्या कहता है कि उसका हाथ छोटा नहीं है, वो बहरा नहीं है, वो कर सकता है, लेकिन क्यों नहीं कर रहा है? दूसरा, परंतु तुम्हारे अधर्म के कामों ने तुमको परमेश्वर से अलग कर दिया है। तुम्हारे अधर्म के काम इतने बढ़ गए हैं कि तुम समझ रहे हो कि परमेश्वर के साथ हो, लेकिन परमेश्वर आपके साथ नहीं है।
परमेश्वर आपके साथ नहीं है। आपको याद है क्रूस पर जब यीशु मसीह ने पूरी दुनिया का पाप ले लिया था, कुछ समय के लिए परमेश्वर ने उसको छोड़ दिया था। याद है आपको Bible में उसने कहा कि पिता तूने मुझे क्यों छोड़ दिया है? पिता चला जाता है। इसीलिए तो वो कह रहा था वो कटोरा मेरे सामने से हम हटा लो, क्योंकि वो जानता है कि पाप आएगा तो पिता चला जाएगा। हमारे अंदर भी पाप का वही डर होना चाहिए कि अगर मैं पाप करूंगा मेरा पिता मुझसे दूर हो जाएगा, मेरा यीशु मुझसे दूर हो जाएगा। अगर मैं झूठ बोलूंगा मेरा प्रभु मुझसे दूर हो जाएगा, अगर मैं धोखा दूंगा तो मेरा प्रभु मुझसे दूर हो जाएगा। नापिए कि आपको क्या चाहिए, झूठ से किया हुआ आशीष या प्रभु चाहिए? कौन सी चीज चाहिए आपको? झूठ से मांगी हुई दौलत जो कुछ पलों के लिए, या परमेश्वर? Praise the Lord. क्योंकि कहता है परंतु तेरे अधर्म के कामों ने तुमको तुम्हारे परमेश्वर से अलग कर दिया है और तुम्हारे पापों के कारण उसका मुंह तुमसे छिप गया है कि वो नहीं सुनता है। आमीन, हालेलुया। आप पाप करते हैं और उसके बाद मांगते हैं, आप क्षमा भी नहीं मांगते, आप सॉरी भी नहीं बोलते, आप पश्चाताप भी नहीं करते, आप अधिकार समझते हैं, इसलिए आपकी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होती, इसलिए आपकी प्रार्थनाएं परमेश्वर तक नहीं पहुंचती। वो क्या कहता है? उसके पास हाथ हैं बड़े, उसके कान भी सुनते हैं, लेकिन तुम्हारे अधर्म की वजह से। अभी आपको जांचना है कि आपका ऐसा कौन सा अधर्म है जिसकी वजह से आपकी प्रार्थनाएं सुनी नहीं जा रही हैं। आप मांग रहे हैं कि परमेश्वर मेरे जीवन में अद्भुत आशीष हो, लेकिन नहीं आ रही है। सोचिए कि कौन सा ऐसा आपका अपराध है, कौन सा ऐसा अपराध है। लेकिन वचन कहता है, Bible कहता है कि अगर आप अधर्म का काम कर रहे हैं, पाप में लिपटे हुए हैं, तो आपकी प्रार्थनाएं पूरी नहीं होंगी। नहीं। फिर आप कहें कि साहब ये पास्टर गलत है, इस पास्टर को काम नहीं आता, प्रार्थना करनी नहीं आती, ये चर्च सही नहीं है। सब सही है, आप सही नहीं है, आप सही नहीं है। आप क्यों नहीं समझते? जो आपके लिए अपने इकलौते पुत्र का बलिदान कर सकता है, क्या वो आपको नौकरी नहीं दे सकता? क्या वो आपको सेविंग नहीं दे सकता? आपके बैंक बैलेंस को नहीं बढ़ा सकता? क्या वो आपके धंधे को नहीं बढ़ा सकता? अगर आपका धंधा नहीं बढ़ रहा है, आपकी सेविंग नहीं बढ़ रही है, क्या है? कुछ तो प्रॉब्लम है। लेकिन हम इतने ज्यादा स्वार्थी हो जाते हैं कि हम अपने आप को नहीं देखते, हम परमेश्वर को ही दोष लगाते हैं। हालेलुया। Bible कहती है अगर आप पाप में लिप्त हैं तो आप आशीष नहीं प्राप्त कर सकते। Hallelujah, praise the Lord. चौथा पॉइंट, अगर आप निर्धन की चीख के लिए बहरे बनते हैं, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, अगर आप निर्धन की चीख के लिए, चीख शब्द है नीति वचन, हालेलुया, इक्कीस का तेरह, सॉरी,
जो कंगाल की दुहाई पर कान न दे वह आप पुकारेगा और उसकी सुनी न जाएगी।
जो कंगाल की दुहाई पर कान नहीं देगा वो आप अगर परमेश्वर से पुकारेगा तो उसकी नहीं सुनी जाएगी। हालेलुया। हम कभी कभी बाजार जाते हैं और सामने वाले को धौंस लगाते हैं, हम सोचते हैं कि हम लेने के लिए आए हैं और जबरदस्ती उसका पैसा कम करने की कोशिश करते हैं, जबरदस्ती उसका पैसा हम नहीं देते हैं। आपकी प्रार्थनाएं नहीं सुनी जाएंगी। आपके संग कोई काम कर रहा है और अगर उसको ज़रूरत है और उसकी ज़रूरत पर आपने उसको नहीं दिया और आप उसकी चीख को, उसकी पुकार को नहीं सुन रहे हैं, आप उसकी अवस्था को नहीं देख रहे हैं, आप उसकी मजबूरी को नहीं देख रहे हैं, आपकी प्रार्थनाएं नहीं सुनी जाएंगी। ये मैं नहीं कह रहा हूं, वचन कह रहा है। यस। फिर आप कितनी भी दुहाई देते रहें कि साहब मैं प्रार्थना करता हूं, ये करता हूं, कुछ नहीं सुनाई जाएगा, क्योंकि वचन कह रहा है अगर आप कंगाल की चीख पर ध्यान नहीं देते, परमेश्वर देता है, परमेश्वर देख रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपका हर काम परमेश्वर से संबंधित है। चाहे आप गलत करते हैं तब भी परमेश्वर न्याय करता है, जब आप अच्छा करते हैं तो परमेश्वर आशीष देता है। इसे याद करिए। अपने थोड़े से फायदे के लिए अगर आप किसी के दिल को दुखाते हैं, आपके घर में राशन आ जाए और आप ये चिंता नहीं करते कि सामने वाले का राशन है कि नहीं है, तो परमेश्वर वचन देता है, परमेश्वर कहता है कि मैं तेरी प्रार्थना नहीं सुनूंगा।
Praise the Lord. नहीं सुनेगा वो प्रार्थना। हालेलुया। हम दोष ना लगाएं परमेश्वर पर, कलीसिया पर, पासवान पर नहीं। हम खुद को देखें। अगर आपकी प्रार्थनाएं पूरी नहीं हो रही, आप खुद को जांचिए कि मैं कहां गलत हूं, मुझे ब्लेसिंग नहीं मिल रही है, मैं कहां गलत हूं, मेरे घर में आशीष नहीं आ रही है, मैं कहां गलत हूं। परमेश्वर गलत नहीं है। मैं आपको सच कह रहा हूं, चैलेंज करता हूं, परमेश्वर के वचन पे चलिए, वो आपको कभी भूखा नहीं सुलाएगा। परमेश्वर के वचन पर चलिए, मैं आपको चैलेंज करता हूं, मांगने से पहले आपको मिलेगा। आप परमेश्वर के वचन पे नहीं चलेंगे, आप धोखा देंगे, आपने आपके मन में कालिक होगी। आप अपने कंगालों का, आप अपने निर्धनों का, जो भी आपसे जुड़े हुए हैं, अगर उसको नहीं देखेंगे, परमेश्वर कहता है कि मैं तेरी नहीं सुनूंगा, नहीं सुनूंगा। Praise the Lord. क्यों नहीं सुनेगा परमेश्वर? क्योंकि तू, तुझे अधिकार दिया है परमेश्वर ने। हालेलुया। अगर मैं परमेश्वर का चुना हुआ दास हूं, मैं हूं, और मुझे दो सौ आत्माएं दी हैं परमेश्वर ने, और मैं अगर आपके अनुसार नहीं चलूंगा, अगर मैं आपका दिया हुआ पैसे को खा जाऊंगा, तो क्या परमेश्वर मेरी मेरी प्रार्थना सुनेगा? नहीं सुनेगा, नहीं सुनेगा। मेरे कलीसिया में बरकत हो हो रही है, इसका मतलब है कि मैं परमेश्वर की आज्ञा पे चल रहा हूं। अगर मैं परमेश्वर की आज्ञा पे नहीं चल रहा हूं मेरे भाई, आपका काम नहीं बनेगा, आपको यहां अच्छा नहीं लगेगा, आपके जीवन में काम नहीं होगा, क्योंकि मैं सही नहीं हूं, मैं आपका आत्मिक पिता सही नहीं हूं। अगर मैं आपका आत्मिक पिता सही नहीं हूं, मेरी प्रार्थना नहीं सुनी जाएगी। Praise the Lord. क्या हमारे जीवन में आजमाइशें नहीं आती क्या? एक पास्टर की लाइफ आप जीकर देखिए, आपको समझ में आएगा। एक चर्च को संभाल कर देखिए, आपको बहुत खर्चे हैं, बहुत सी समस्याएं हैं। किसी एक को आप अगर ब्लेस कर देंगे, किसी एक की अगर इच्छा पूरी कर देंगे, तो बाकी लोग नाराज हो जाएंगे।
आप नहीं जानते पास्टर को कितना ध्यान देना पड़ता है, कैसे तलवार पर चलना पड़ता है ताकि कहीं कोई गलती ना हो जाए, ना परमेश्वर से ना ही कांग्रेगेशन से। आमीन। तब परमेश्वर का अद्भुत आशीष आपको मिलता है और मुझे मिल रहा है। मैं बहुत आशीषित हूं, बहुत, आप सोच नहीं सकते, मैं बहुत आशीषित हूं, क्योंकि हर पल मेरा सिर्फ यही ध्यान होता है कि मैं परमेश्वर के वचन पे चलूं। मैं कोई भी काम ऐसा ना करूं जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत हो, या ना ही मेरा बेटा करे ना ही मेरी पत्नी करे। हालेलुया। इसलिए जब आप उसके डर में अपने जीवन को बिताएंगे, जब आप हर काम करने से पहले डरेंगे, हालेलुया, परमेश्वर आपके साथ खड़ा होगा। आप देखेंगे कि परमेश्वर मेरे साथ खड़ा है। हालेलुया। तो हम निर्धन की चीख के लिए जब बहरे बन जाते हैं तो नीति वचन इक्कीस का तेरह कहता है कि परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को नहीं सुनता। इसलिए आज से मैं आपसे विनती करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपके संग कोई निर्धन या गरीब या कंगाल कोई जुड़ा हुआ है, प्लीज उसकी सुधि लीजिए, उसकी सुधि लीजिए। परमेश्वर आपकी सुधि लेगा। हालेलुया। पांचवा, परमेश्वर के पवित्र जनों का विरोध करते हैं। जो परमेश्वर के पवित्र जनों का विरोध करते हैं, उत्पत्ति बारह का तीन, उनकी प्रार्थनाओं को परमेश्वर नहीं सुनता, उनके जीवन में परमेश्वर काम नहीं करता। हालेलुया। आप परमेश्वर के चुने हुए दासों को अगर गलत कहेंगे, अपशब्द कहेंगे, उसका विरोध कहेंगे, उनकी नकल उतारेंगे, उसके बारे में गलत गलत बातें करेंगे, परमेश्वर नहीं सुनता, परमेश्वर नहीं सुनता। Hallelujah, hallelujah. व्यवस्था विवरण में मरियम जो थी मूसा की बहन थी। हालेलुया, मूसा की बहन थी। हालेलुया। और मरियम ने मूसा को गलत कहा। Praise the Lord.
मूसा परमेश्वर के बहुत करीब था, ये आप सब लोग जानते हैं। अब जब वो करीब हो गया, जब वो बड़ा हो गया, जब वो बोलता था परमेश्वर की बातें, तो मरियम जो उसकी बहन थी उसको भी लगा कि यार यही बोल सकता क्या, हम नहीं बोल सकते क्या? क्या परमेश्वर हमसे बात नहीं करता है? Praise the Lord. यहां पर उसने कहा, बारहवां अगर पढ़ेंगे, गिनती का बारहवां, मूसा ने कुशी स्त्री से विवाह लिया, अतः मरियम और हारून और मूसा की निंदा करने लगे, क्योंकि उसने उस कुशी स्त्री से विवाह किया था। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा, क्या यहोवा ने केवल मूसा ही के द्वारा बातें की हैं? क्या उसने हमारे द्वारा बातें नहीं की? और यहोवा ने ये बात सुन ली। हेलो, आप याद रखिए, परमेश्वर अपने चुने हुए के लिए कुछ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता है। अगर आप उसके चुने हुओं का विरोध करेंगे, गलत बात कहेंगे, वो बर्दाश्त नहीं करेगा। यहोवा ने सुन ली। मूसा तो पृथ्वी भर के निवासियों में सबसे अधिक नम्र था, और यहोवा ने सुना। यहोवा ने मूसा, हारून और मरियम से कहा कि तुम तीनों मिलाप वाले तंबू में आओ। Praise the Lord. ध्यान दीजिए, परमेश्वर के लिए उसका चुना हुआ दास कितना करीब है, कितना उसके दिल के करीब है। अब यहां पर परमेश्वर क्या बोलता है, अगर मैं आपको छठा कहूं, बारह का छठा, अब परमेश्वर बोलता है, मेरी बातें सुनो, यदि तुम में से कोई नबी हो तो मैं यहोवा अपने आप को उस पर दर्शन के द्वारा प्रकट करता हूं, मैं उससे स्वप्न में बातें करता हूं, परंतु मेरे दास मूसा के साथ ऐसा नहीं है, वो तो मेरे पूरे घराने में विश्वास योग्य है। मैं उससे आमने सामने प्रत्यक्ष रूप में बातें करता हूं, गुप्त रूप से नहीं। वो यहोवा का स्वरूप भी निहारने पाता है। तब तुम मेरे दास मूसा की निंदा करते समय डरे क्यों नहीं? तुम कांपे क्यों नहीं? और उसके बाद मरियम को कोढ़ हो गया। अगर आप परमेश्वर के दासों की निंदा करते हैं, अगर आप परमेश्वर के सेवकों की निंदा करते हैं, तो Bible कहती है आपकी प्रार्थना स्वीकार्य नहीं है, आपकी प्रार्थना नहीं सुनी जाएगी। हालेलुया। अगर आप परमेश्वर के जनों का विरोध करते हैं, आपकी प्रार्थना नहीं सुनी जाएगी। Praise the Lord. एक उत्पत्ति बारह का तीन क्या कहता है?
जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा, और जो तुझे कोसे उसे मैं शाप दूंगा।
आमीन। अब्राहम को क्या आशीष दिया था? जो तुझे आशीष देगा उसको मैं आशीष दूंगा, जो मैं जो तुझे जो तुझे श्राप देगा उसे मैं श्राप दूंगा।
इसलिए Bible में लिखा हुआ है कि अगर परमेश्वर का जन कहीं दिक्कत में, मुसीबत में है, उसको ब्लेस करो, उसको ब्लेस करो, क्योंकि आप परमेश्वर के जन को ब्लेस करोगे, परमेश्वर आपको ब्लेस करेगा। परमेश्वर का जन अगर भूखा है उसे रोटी दो, उसकी सहायता करो। अगर आप उसकी सहायता करेंगे, परमेश्वर आपकी सहायता करेगा। परमेश्वर इतना प्यार करता है अपने जन से, अपने चुने हुए दास से। लेकिन अगर आप उसका विरोध करेंगे, अगर आप उसका मजाक उड़ाएंगे, अगर आप उसमें कमियां ढूंढेंगे, परमेश्वर आपकी प्रार्थनाओं को नहीं सुनेगा। Bible कहती है, मैं नहीं कह रहा हूं, Bible कहती है। इसलिए ये जो पांच कारण आज मैंने आपको बताए हैं, इनमें से अगर कोई भी एक है, अभी समय हो रहा है, अगले पांच मैं अगले वीक लूंगा। Hallelujah, praise the Lord. क्या है पहला? क्या था कि जो हम चाहते हैं उसे नहीं मांगते, बजाय उसके संघर्ष करते हैं। हालेलुया। हम जो मांगते हैं परमेश्वर से मांगते नहीं हैं, हम संघर्ष कर रहे हैं, हम अपनी युक्तियों को लड़ा रहे हैं कि इससे मिल जाएगा, उससे मिल जाएगा, ये हो जाएगा, मेरे पॉइंट्स हैं, मेरे रिलेशंस हैं, मैं इससे निकाल लूंगा, वैसे निकाल लूंगा। नहीं, हम मांगते नहीं हैं, हम संघर्ष करते हैं, तो परमेश्वर आपकी प्रार्थना नहीं सुनता है। दूसरा, हम स्वार्थ की भावनाओं से मांगते हैं। अगर हमारे प्रार्थना में स्वार्थ है तो परमेश्वर हमारी प्रार्थना नहीं सुनता है। आपके पास है लेकिन और मांग रहे हैं। दो साड़ियां अभी अभी आपने ली और कल एक देख ली साड़ी किसी ने पहनी हुई, पीली साड़ी, नहीं मुझे पीली साड़ी भी चाहिए, पास्टर मेरे लिए प्रार्थना करिए। हालेलुया। और अभी दो हैं। हालेलुया। अगर आप स्वार्थ की भावनाओं से मांगते हैं तो परमेश्वर आपकी प्रार्थना नहीं सुनता है। अगर आप पाप में लिप्त रहते हुए मांगते हैं, जैसे यशायाह उनचास का एक दो कहता है कि उसके हाथ लंबे हैं, वो बहरा नहीं है, क्यों नहीं सुनता है? क्योंकि आपके अधर्म के कामों की वजह से। अगर आपके काम अधर्म है, अगर आप पाप में लिप्त हैं, तो आप कितनी भी प्रार्थनाएं कर लें, परमेश्वर आपकी प्रार्थना नहीं सुनेगा। चौथा, जब आप निर्धन की चीख के लिए बहरे हो जाते हैं, अगर कोई कंगाल, अगर कोई निर्धन आपके साथ है और आप उसकी चीख के लिए, वो आपसे सहायता मांग रहा है, वो आपसे कह रहा है कि प्लीज मेरी हेल्प करिए, आपके घर में रोटी है, आप उसको रोटी नहीं दे रहे हैं, परमेश्वर आपकी प्रार्थनाओं को नहीं सुनता है, नहीं सुनेगा। पांचवा, आप परमेश्वर के पवित्र जनों का विरोध करते हैं, परमेश्वर आपका नहीं सुनता है। अगर आप परमेश्वर के जनों को विरोध करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, गलत कहते हैं, Bible क्या कहती है? अगर कोई आपको सताता है तो आपको क्या करना है? प्रार्थना करनी है। अगर आपको लगता है कि परमेश्वर का जन ठीक नहीं, उसके लिए प्रार्थना करिए। हम उसको न्याय करने वाले कोई नहीं है। हमारा न्याय करने वाला कौन है? परमेश्वर। हालेलुया। तो प्रार्थनाएं पूरी ना होने के दस कारण हैं, जिसमें आज मैंने आपको बताया पांच कारण और अगले वीक बताऊंगा मैं आपको पांच कारण। हालेलुया। मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि प्लीज इनको समझिए और ये अगर चीजें आपके जीवन में हैं तो इनको निकालिए ताकि परमेश्वर आपकी प्रार्थना सुन सके। हालेलुया। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया।